सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल क्रेजी जिकेटरिक और लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन्स के लिए इस बेल आइकन को दबाए हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू क्रेजी जिकेटरिक दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं सोलर सिस्टम के बारे में सोर मंडल, स्टेट एकजाम ले लो, चाहे आप नेशनल एकजाम ले लो, आपको एक या दो कोशन हर एकजाम में इस टॉपिक से देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे तो फ्रेंड्स काफी important lecture होने जा रहा है आज का, इस वीडियो में last में मैंने 50 plus important question का एक test भी include करा है तो वीडियो को पहले अच्छे समझेगा, फिर last में वो टेस्ट जरू लगाईएगा जिससे कि आपका इस topic से question बिलकुल पक्का हो जाए तो चलिए फ्रेंड्स हम वीडियो को start करते हैं, तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम बात करते हैं सोर मंडल क्या होता है सुर्य के चारो और अंडाकार मार्क पर उसकी परिक्रमा करने वाले गरहों, उपग्रहों, धुमκεतू, उलकाओं और शुद्ध गरहों के सम्मू को क्या बोलते हैं? सोर मंडल बोलते हैं इस सोर मंडल में जो गरहों की संक्या है वो कितनी है? आठ है 2006 से पहले जो ग्रहों की संक्या थी, वो कितनी थी? 9 थी Pluto को 2006 के बाद 12 ग्रहों की केटेगरी में डाल दिया गया तब से ग्रहों की संक्या कितनी हो गई? 8 हो गई है देखिए सुर्य से अगर हम इनका sequence देखें तो देखें सबसे पहले आता है बुद्ध, फिर शुक्र, प्रत्वी, मंगल, ब्रस्पती, शनी, अरुन, वरुन तो देखें फ्रेंड्स इसको याद करने की कोई भी ट्रिक की ज़रोत नहीं है बहुत सिंपल तरीके से हम इसको याद रख सकते हैं पहले चार याद करिए आप बुद्ध, शुक्र, प्रत्वी, मंगल, और उसके बाद फिर चार याद करिए ब्रस्पती, शनी, अरुन, वरुन ठीके बहुत आसाने से याद रख सकते हैं बच्पन से हम पढ़ते हैं इनको बुद्ध शुक्र प्रत्वी मंगल, बुद्ध शुक्र प्रत्वी मंगल, ब्रस्पती शनी अरुन वरुन, ब्रस्पती शनी अरुन वरुन, दो तिन बार प्रैक्टिस कर लिजिए, हमेशा के लिए याद हो जाएगा, ये तो हमको बिल्कुल जिबान पर होना चाहिए, बु में शुक्र और अरुन को छोड़ दिया जाए तो बाकी सभी ग्रह जो है सूर्य के परिक्रमा लगाते हैं पश्चिम से पूर्व की ओर पर शुक्र और अरुन ये ऐसे दो ग्रह हैं जो सूर्य के परिक्रमा लगाते हैं पूर्व से पश्चिम की ओर ठीके इसलिए इन दोनों ग्रहों पर, सूर्य उद़े जो होता है, वो होता है, पश्यम से, और सूर्यास्त जो होता है, वो होता है, पूर्व में, तो ये कुछ basics थे, आगे बात करते हैं, कि सोर प्रणाले की खोच करी थी, कौपर निकस ने, एक्जाम में काफी बार पुछा गया कोशन है ये, और ग् करते हैं सूर्य की सूर्य जो है हमारी गेलेक्सी के केंद्र से लगबग 30,000 प्रकाशवर्ष की दूरी पर एक कोने में इस्तित हैं और यह हमारी प्रत्वी से लगबग 13,000,000 गुना बड़ा हैं सूर्य प्रत्वी के सरवादिक निकट का तारा हैं तो यह एक्जाम में डारेक 26.5% है सूर्य पे हाइड्रोजन 91% है और हिलियम 26.5% है और अन्य तत्वे इस पे 2.5% सूर्य के केंद्र पर हाइड्रोजन के चार नाभिक मिलकर एक हिलियम नाभिक का निर्मान करते हैं यह अल्रडी मैं आपको फीजिक्स के लेक्सेर में बता चुका हूँ इसके केंद्र पर नाभिकी सनलायन की किरिया होती है जो सूर्य की उर्जा का स्त्रो होते हैं ओके सूर्य की जो ग्रेविटेशनल पावर होती है उस करण से यह ग्रव और अन्य पिंड जो होते हैं वो इसकी परिक्रिमा करते रहते हैं सूर्य लगातार जो होता है वो अद्रश अवरक तक किरने परावेगनी किरने एक्सरे गामा किरने रेडियो तरंगे के रूप में क्या करता है उर्जा का उच्छर्जन करता रहता है सुर्य के प्रकाश को प्रत्वी तक पहुचने में कितना समय लगता है आठ मिनिट सोला सेकेंड का समय लगता है कितना समय ये भी डारेक्ली एक्जाम में कोशन पुशा आता है 8 मिनिट 16 सेकेंड का समय लगता है अब देखें दोस्तों एक्जाम में एक चीरो पुछी आती है कि सुर्य में काले धब्बे दिखाई देते हैं वो काले धब्बे वाले इस्थान क्या है तो वो सुर्य के ऐसे इस्थाने जो प्रकाष उस्थरजित करने में असमर्त होते हैं तो वो किस तरके दिखाई जएते हैं? काले धब्बे के फॉर्म में दिखाई देते हैं ठीके, तो ये भी हाली में एक्जाम में कोशन पुशा गया था तो ध्यान रखिएगा तो friends यह मैंने आपको सूर्य से related सारे important points बताएं अब एक एक करके हम ग्रहों की बात करते हैं sequence wise हम सारे important points याद करेंगे देखे सबसे पहले हम बात कर रहे हैं ग्रह की बुद्ध जो कि सूर्य के सबसे निकटे हैं तो देखिए बुद्ध ग्रह को क्या बोला जाता हैं mercury बोला जाता हैं यह सोर मंडल का सबसे छोटा ग्रह हैं और सूर्य के सबसे निकटतम हैं इस ग्रह पर दीन जो होते हैं वह बहुत ज़दा गर्म होते हैं और राध जो होते हैं बहुत ज़दा थंड़ी होती है मतलब अगर दीन का temperature देखा जाए तो लगभग 427 डिग्री सेल्सेस होता है जबकि राध का temperature यहां पर क्या होता है minus 173 डिग्री सेल्सेस होता है लगभग लगभग आगे बात करते हैं बुद्ध सूरी की परिक्रमा जो होता है वो सबसे कम मतलब बोला जाये तो सबसे जल्दी से परिक्रमा कर लेता है 88 days में ये परिक्रमा पूरी कर लेता है सूरी की इस ग्रह पर वायू मंडल नहीं है इसलिए यहाँ पर इवन संबव नहीं है बुद्ध ग्रह का कोई भी उपग्रह नहीं है जैसे हमारी परित्वी है परित्वी का उपग्रह क्या है चंद्रमा है तो वैसे बुद्ध ग्रह का कोई भी उपग्रह नहीं है आगे बात करते हैं हम शुक्र ग्रह की इसे बोला जाता है तो फ्रेंड्स एक्जाम पॉइंट ओफ यू से यह काफी इंपॉटेंट है, यहां से बहुत बार कोशन्स निकले हैं, देखिए हम बात करते हैं इसकी, यह प्रत्वी के सबसे निकट का ग्रह हैं, तो डारेक्ली एक्जाम में कोशन पुछा जाता हैं कि प्रत्वी के सबसे ग्रह कौन सा हैं, तो वो है शुक्र, पूरे सोर मंडल का सबसे चमकिला, तो सबसे गर्म ग्रह कौन सा हैं, शुक्र ही हैं, शुक्र ग्रह, अन्य ग्रह के विपरिस सुर्य की परिक्रमा कैसे लगाता हैं, पूर्व से पश्यम की और लगाता हैं, बाकि सारे ग्रह जो हैं, वो परिक्रमा लगाते हैं सुर्य की पश्यम से पूर्व की ओर। अरुन और शुक्र ये दो ऐसे ग्रह हैं जो सुर्य के परिक्रमा लगाते हैं पूर्व से पश्यम की ओर। इसलिए इनका सुर्यदय जो होता है वो पश्यम की तरफ होता है और सुर्यास्त जो होता है वो पूर्व में होता है। इस करण से इस ग्रह को क्या बोला जाता है इवनिंग स्टार और मौनिंग स्टार भी बोला जाता है। तो ध्यान रखिएगा, ये वाला एक्जाम में कोशन पुछा गया था हाली में, इवनिंग स्टार और मॉर्निंग स्टार किसे बोला जाता है, शुक्र को बोला जाता है, वीनस को, आकार घनत्व जो होता है, इसका प्रत्वी के समान होता है, इसलिए इसे कई नामों से जाना जाता है, जैसे की Earth Twin, प्रत्वी का जुढ़वा जुढ़ा गरह, या Earth Sister, प्रत्वी की बहन, इस नाम से इसे जाना जाता है, इस गरह का भी कोई उपगरह नहीं है, ठीक है तो बूद और शुक्र ये दो ऐसे ग्रह हैं जिनका कोई भी उपग्रह नहीं है आगे बात करते हैं कि इस ग्रह के वायू मंडल में 95% जो होती है वो कारवन डाकसाइट है और 3.5% जो है वो क्या है नाइट्रोजन है तो ये जो मैंने आपको पॉइंट बताए है शुक्र से रिलेटेड़ विनस से रिलेट़ ये काफ़ी इंपोटेंट है इनमें देखे एविनिंग स्टार और मॉनिंग स्टार किसको बोलते हैं? विनस को बोलते हैं अर्थ ट्विन और अर्थ सिस्टर भी शुक्र को ही बोला जाता है अब बात करते हैं प्रत्वी की अर्थ की ये सोर मंडल का एक मात्र ग्रह है जिस पर जीवन है प्रत्वी के विश्वत व्यास मतलब भूमद्य व्यास और धुरूवी व्यास के बीच में लगबक कितना अंतर है 43 किलोमेटर का अंतर है तो देखिए जो इसका एक्जाम में पूछ ले आता है तो दोनों का डिफरेंस कितना है 43 किलोमेटर का इन दोनों के विच में आंतर है आगे बात करते हैं कि प्रत्वी जो है वो अपने अक्ष से कितना जुकी हुई है 23 सही 1 by 2 डिगरी जुकी हुई है यह अपने अक्ष पर पश्शिम से पूरा कर लेती है 23 गंटे 56 मिनिट 4 सेकंड में यह पूरा कर लेती है प्रत्वी पर जल की उपस्तिति होने करन इसे क्या बोला जाता है नीला ग्रह बोला जाता है ठीक है ब्लू प्लेनेट बोला जाता है प्रत्वी का एक मात्र उग्रह है वो कौन सा है चंद्रमा है और ध सतर का 59% होता है आगे बात करते हैं कि प्रत्वी को सुर्य की परिक्रमा पूरा करने में कितना समय लगता है 365 दिन 5 घंटे 48 मिनिट 46 सेकंड लगता है तो अगर मोटा मोटा देखा जाए तो 365 दिन 6 घंटे का इसको समय लगता है तो देखिए जो कैलेंडर येर होता है हमरा ठीके कैलेंडर वर्ष होता है वो कितना होता है 365 दिन का होता है तो 6 घंटे कहा जाते हैं फिर ये तो 6-6 घंटे करके ये देखिए 4 साल में पूरा एक दिन मन जाता है इसलिए हर 4 साल ली पियर आता है जिसमें 386 दिन होता है इसलि कि स्तिती जो है सूर्य के साप एक्षेंज हो रही है परिवर्तन हो रहा उसमें इस कारण से यहां पर प्रत्वी पर रितु परिवर्तन देखने को मिलता हैं सबसे अधिक चमकिला तारा कौन सा हैं साइरस जिसे डॉक स्टार के नाम से आना जाता हैं प्रत्वी से नो प्रकाशवर्ष की दूरी पर इस्तित हैं सूर्य से प्रत्वी की दूरी की बात करते हैं तो प्रत्वी जो है वो सूर्य की परिक्रमा करती है अंडाकार पत्पर जिसके कारण सूर्य से इसकी दूरी जो है वो continuously change हो रही है तो अगर अधिक्तम दूरी की बात करें तो वो कितनी है 15.21 करोड किलो मेटर और ये कब होती है चार जुलाई के दिन होती है तो चार जुलाई के दिन सुर्य और प्रत्वी के बीच में अधिक्तम दूरी होती है ठीक है और नियुनतम दूरी की बात करें तो वो कितने होती है 14.70 करोड किलोमेटर जो कि कब होती है तीन जनवरी को होती है तीन जनवरी को सुर्य और प्रत्वी के बीच में नियूंतम दूरी होती है ठीक है तो ये भी एक्जाम में पुछा जाता है चार जुलाई और तीन जनवरी ध्यान रखेगा very important है तो देखे फ्रेंड्स अधिक्तम दूरी और नियूंतम दूरी के तो हमने बात कर लिए तो अब प्रत्वी और सुर्य के बीच में जो average distance है ठीक है ओसत दूरी जो है उसे क्या बोला जाता है खगोली एकक बोला जाता है क्या बोला जाता है खगोली एकक तो देखे अभी एक्जाम में पूछा गयता कोशन ये कि प्रत्वी और सुर्य के बीच की ओसत दूरी क्या कहलाती है खगोली एकक कहलाती है अब देखे प्रत्वी से related कुछ और important facts आपको बताता हूं में कि प्रत्वी के उत्री दुरूव की खोच किस ने करी थी North Pole की Robert Pyrrini करी और दक्षणी दुरूव की खोच किस ने करी ये Emond Sen ने करी अब देखे प्रत्वी जो है वो सुर्य की परिक्रमा लगा रही है ठीक है परिब्रहमन कर रही है सुर्य का तो परिब्रहमन चाल जो है प्रत्वी की वो कब अधिक होती है जब वो प्रत्वी सुर्य के निकट होती है तब उसकी परिब्रहमन चाल जो होती है वो अधिक होती है जब दूर होती है तो परिब्रहमन चाल जो होती है वो उतनी तेज नहीं होती है जैसे यह सूरी के पास जाती है तो उसकी चाल जो होती है वो परिब्रमन चाल बढ़ जाती है तो ये भी exam में questions पूछा जाता है ध्यान रखेगा कि प्रत्वी की परिब्रमन चाल जो है वो अधिक होती है जब प्रत्वी सूरी के निकट होती है ठीक है तो दोस्तों ये सारे points important में आपको earth is related बताए हैं चलिए आगे हम हम बात करते हैं मंगल की मार्स की तो देखिए इसे लाल गरह red planet भी करते हैं iron oxide के करण इसका रंग जो होता है वो क्या है लाल है प्रत्वी के समान ये अपने अक्ष से 25 दिगरी के कोंड पर जुका हुआ है इसलिए यहाँ पर रितु परिवर्तन होता है इस ग्रह पर वायू मंडल का पतला आवरण है जिसमें nitrogen, organ, gaze जो होती है वो पाई जाती है मंगल के दो उपग्रह हैं Phobos और Demos ध्यान रखिएगा Demos जो है वो सोर मंडल का सबसे चोटा उपग्रह है कोंसा सबसे चोटा उपग्रह कोंसा है Demos है और यह किस ग्रह का उपग्रह है मंगल ग्रह का आगे बात करते हैं कि सोर मंडल का सबसे बड़ा ज्वाला मुखी ओलिपस मेसी और सोर मंडल का सबसे उंचा परवत निक्स ओलंपिया जो की माउंट एवरेस से तीन गुना अधिक उंचा हैं कहां पर इस्तित हैं मार्स पर इस्तित हैं तो ये कुछ important points थे मंगल से related तो आपको ध्यान रखना है आगे बात करते हैं हम जूपिटर की ब्रस पती की तो देखिए ये सोर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह हैं कौन सा ब्रस पती ये ग्रह मुक्यतक गेस और द्रव से मिलकर बना हुआ हैं इसलिए ब्रस पती में ठोस भूमी का हैं ब्रस पती का हैं ध्यान रखिएगा गेनेमीड सोर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह हैं तो ये भी पुछा आ सकता एक्जाम में आगे बात करते हैं सभी ग्रहों में इसकी रोटेशन इस्पिट जो है वो सबसे अधिक हैं गुणनन चाल कितनी हैं 10 घंटे और इसको सुर्य की परिक्रमा लगाने में कितना समय लगता हैं 12 वर्ष लग जाता हैं सुर्य की एक परिक्रमा लगाने में इसको 12 वर्ष लग जाते हैं मंगल और ब्रहस पती कक्षाओं के बीच कुछ छोटे-छोटे आकाशी पिंड होते हैं जो सुर्य की परिक्रमा कर रहे हैं उन्हें क्या बोलते हैं? शुद्ध ग्रह बोलते हैं क्या बोलते हैं? शुद्ध ग्रह तो ये भी काफ़ी important है हाली में exam में question पूछे आ रहे हैं इससे तो ध्यान रखेगा इनकी खोज जो है वो किसने करी थी गैलेलियोग द्वारा की गई थी शनी का सबसे बड़ा उबग्रह कौन सा है टाइटान है जो सोर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा उबग्रह है हागे देखिए एक और important point कि इस ग्रह का जो घनत्व है वो जल से भी कम है मतलब अगर इसे जल में रखा जाए तो ये ग्रह जो है वो तेरने लगेगा ठीक है क्योंकि इसका घनत्व जो है वो जल से कम है अगला आता है दोस्तों Uranus जिसे बोलते हैं Arun ये सोर मंडल का तीसरा सबसे बड़ा ग्रह है और इसका परीब्रहमन शुक्र के भाती है शुक्र और Arun मतलब Uranus ये दोनों सुर्य के परिक्रमा लगाते हैं पूर्व से पश्शिम की ओर बाकि सारे ग्रह सुर्य के परिक्रमा लगाते हैं पश्शिम से पूर्व की ओर ओके फ्रेंट्स देखिए अगला ये अपनी धूरी पर सुर्य की ओर इतना जुका हुआ है कि लेटा हुआ सा दिखाई देता है इसलिए इसे क्या बोलते हैं लेटा हुआ ग्रह भी कहा जाता है किसको? Uranus को इसके वायू मंडल में मिथेन की अधिक्तम मात्रा पाई जाती है देखिए अगला आता है नेप्चुन इसे क्या बोला आता है? वरून ये हरे रंग का एं ग्रह है और ये सूर्य से सबसे अधिक दूरी परिस्तित है कौनसा? वरून मिथेन की अधिक्ता होने के कारण ही इस ग्रह का जो प्रकाश है वो कैसा है? हरे रंग का है तो ध्यान रखिएगा ये भी पूछा जाता है कोशन कि हरे रंग का ग्रह जो है वो कौनसा है? नेप्चुन है? वरून सबसे अधिक दूरी परिस्तित है सूर्य से तो देखे फ्रेंड्स यहां पर हमारा ये section complete होता है मैंने sequence wise सभी ग्रहों के important points आपको बता दिये हैं तो फ्रेंड्स इनको रट्टा मारने की बिल्कुल भी ज़रोत नहीं एक बार आपने अच्छे से imagination कर लिया ध्यान से सुन लिया आपको automatically यह सब चीज़े याद हो जाएगी अब देखिए एक छोटी सी जीच बाकी है हमारी सूर्य ग्रहन और चंद ग्रहन क्या होता हैं इसको भी हम समझ लेते हैं एक जाम में अक्सर इस सभी questions पुछ ले आते हैं देखिए सूर्य ग्रहन क्या होता हैं जब सूर्य और प्रत्वी के बीच में चंद ग्रहन आता हैं तो सूर्य की चमकिली सतर चंद ग्रहन के कारण दिखाई नहीं पड़ती हैं चंद ग्रहन की बात करते हैं तो जब प्रत्वी की इस्तिती सूर्य और चंद ग्रहन के बीच ठीक एक सीध में हो तो प्रत्वी की चायां चंद ग्रहन पर पड़ती हैं तो चंद ग्रहन की एसी इस्तिती जो होती है वो क्या किलाती हैं चंद ग्रहन किलाती है तो ये सूरिक ग्रहन, चंदक ग्रहन, देखिए ध्यान रखना important है, इससे भी exam में questions बन जाता है तो friends, यहाँ पर हमारा ये theory section complete होता है चलिए भी हम test लगाते हैं, सारे important questions मैंने इस test में include करें हैं, तो आप test जरूर लगाईए, आपको काफी benefit मिलेगा, हो सकता इस test के question में से आपको exam में देखने को मिले, तो चलिए, test लगाते हैं, तेखिए दोस्तो पहला question है, सोर प्रणाले की खोच किसने की थी, तो किसने की थी, copper निकस ने सोर प्रणाले की खोच की थी, और ग्रहों की चारो और परिक्रمा करने वाले, चोटे आकाशिeten, उबग्रह के लाते हैं, सोर मंडल में कुल कितने ग्रह हैं, तो ग्रहों की संक्या है 8, next question लेते हैं, anthrikर्ष में कुल कितने तारा मंडल हैं, तो ये धियान रखेगा, लिक्रिक्ष में 89 तारा मंडल हैं, निम लिखित में से किन के बीच ओसत दूरी को खगोली एकक कहा जाता है तो मैंने आपको बताया था प्रत्वी जिता सुर्य के बीच की ओसत दूरी को क्या बोलते हैं खगोली एकक बोलते हैं जितने भी questions आपको solve करा रहा हूँ ये सारे questions last year exams में पूछे गए questions है लास्ट 10 साल में जितने भी इस topic से questions पूछे गए हैं वो सारे questions मेंने इस test में include करें तो अगर आप ये test पूरा अच्छे से लगा लेंगे तो इस topic से question आपका बिल्कुल पक्का हो गया फिर अगला question लेते हैं सुर्य में काला धबबा क्या है तो देखिए सुर्य में एक बड़ा काला भेद बिल्कुल भी नई धब्बे वे स्थान हैं जो प्रकाव सर्जित करने में असमर्थ है C answer बिल्कुल सही होगा next question लेते हैं सुर्य के रासाइनिक मिशन में hydrogen का प्रतीशत कितना है तो देखिए hydrogen कितने परसेंट है 71% और helium कितनी है 26.5 निम्न लेखित में कौन एक तारा है देखिए चंद्रमा, शुक्र, प्रत्वी, सुर्य सुर्य एक तारा है सुर्य की सतर पर hydrogen के अलावा दूसरा कौन सा तत्व भहुतायत से पाया जाता है तो देखिए hydrogen के बाद helium पायाता है 26.5 तो ये बिल्कुल सही अंसर होगा अगला कौशन लेते है सुर्य का प्रकाश धर्ती तक पहुँचने में कितने मिनिट लगते हैं तो 8.3 मिनिट लगते हैं प्रत्वी तक पहुँचने में सुर्य के सबसे पास कौन सा ग्रह है बुद्ध ग्रह है कौन सा ग्रह सुर्य की परिक्रमा 81 दिनों में पूरा करता है तो कौन करता है बुद्ध करता है सबसे जल्दी परिक्रमा करता है 88 डेज में निमलिखित में से कौन से ग्रहों के चारो और घुमने वाले उपगर नहीं ए तो देखिए बुध और शुक्र दोनों के उपगर नहीं ए तो B आंसर सही होगा किस ग्रह को Evening Star कहा जाता है तो किसे कहा जाता है शुक्र Venus को कहा जाता है Evening Star B बिल्कुल सही आंसर होगा निम लिखीत में से कौन ग्रह सुर्री का चक्कर सबसे कम समय में लगाता हैं तो बुद्ध लगाता हैं 88 डेज में यह बिल्कुल सही होगा Next question लेते हैं सोर मंडल का कौन सा ग्रह लगभग प्रत्वी जितना बढ़ा हैं तो Venus, शुक्र निम निमे से किसे Blue Planet कहा जाता हैं तो प्रत्वी को कहा जाता हैं सबसे तीवर गती से सुर्य का चक्कर लगाने वाला ग्रह हैं तो सबसे तेजी से लगाने वाला बुद्ध हैं प्रत्वी के ब्रह्मन की गती हैं, देखिए प्रत्वी के ब्रह्मन की गती कितनी है, 27 किलोमेटर प्रती मिनेट, मतलब उसकी गुणनन गती पुछ रहा है, ठीक है क्या पुछ रहा है गुणनन गती, तो 27 किलोमेटर प्रती मिनेट से वो अपने अक्षपर गुम रही है, तो जुक्र सबसे चमकिला ग्र्म हैं, अगला कोशन लेते हैं, प्रत्वी इस्थित arms? किन ग्रहों के बीच में इस तीरे देखिए शुक्र एवं मंगल के बीच बिल्कुल सही ए आंसर सही होगा सुर्य एवं प्रत्वी के बीच नियुनतम दूरी होती है सुर्य और प्रत्वी के बीच में नियुनतम दूरी कब होती है तीन जनवरी को होती है और अधिक्तम दूरी कब होती है चार जुलाई को देखे अगला कोशन पुछाए कि प्रत्वी सुर्य से अधिक्तम दूरी पर होती है कब चार जुलाई को अधिक्तम दूरी पर होती है तो ये ध्यान रखिया काफ़ी इंपोर्टेंट कोशन है अगला कोशन लेते हैं सोर मंडल का सरवादिक गर्म ग्रह कौन सा है? तो शुक्र सबसे गर्म ग्रह हैं प्रत्वी अपनी धूरी पर घुमती हैं अतला एक चक्कर वो कम्प्रिट करती हैं 23 गंटे 56 मिनिट 4 सेकंड में निम लिखित में से कोन से ग्रह के सरवादिक प्राकरतिक उपग्रह हैं किसके हैं ब्रसपती के हैं देखे अगला कोशन प्रत्वी की अपनी कक्षा में गती हैं पश्शिम से पूर्व की ओर सोर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह निम लिखित में से कोन सा हैं तो सबसे बड़ा उपग्रह जो है वो कौन सा है गैने मीड है और ये किसकी परिक्रमा करता है ब्रसपती की प्रत्वी के सरवादिक निकट कौन सा ग्रह है तो सबसे निकट ग्रह है प्रत्वी के शुक्र ठीके निम्न मेंसे किस उबग्रा के चारोवर इस परस्ट वलै हैं तो शनी के चारोवर वलै पाए जाते हैं और वलै के संक्या कितनी है प्रत्वी से दिखने वाली चंद्रमा की सता उसकी कूल सता का कितना प्रतिशत है 59 परसेंट दिखाई देती है मंगल एवं ब्रसपती ग्रहों के मध्य सुर्य की परिक्रमा करने वाले खगोली पिंड को कहते है क्या कहते हैं? शुद्ध ग्रह कहते है बी आंसर सही होगा सुर्पतम खोजा गया शुद्ध ग्रह हैं कौन सा सीरस? चलिए अगला कोशन लेते हैं किस ग्रह को प्रत्वी की बहन के नाम से जाना जाता है शुक्र ग्रह को विनस को जाना जाता है प्रत्वी की बहन उत्री दुरूव की खोच किस ने की थी तो रॉबर्ट पीरे ने उत्री दुरूव की खोच की थी एमेंट सेन ने किसकी करीती दक्षनी दुरूव की सूर्य ग्रहन निमलिखित में से किस इस्तती में होता है तो सूर्य ग्रहन कब लगता है जब प्रत्वी और सुर्य के बीद चंद्रमा आ जाता है बिल्कुल सही यह आंसर बिल्कुल सही होगा अगला कोशन लेते हैं सुर्य के चारों और प्रत्वी की परिभ्रमन चाल देखिए वर्ष बर एक समान रहती है बिल्कुल गलत जैसे जैसे प्रत्वी सुर्य के पास जाती आती है उसकी परिभ्रमन चाल्ज होती है वो बढ़ने लगती है तो देखे आंसर कुण सा होगा अधिक्तम होती है जब प्रत्वी सुर्य से अधिक्तम दूरी पर होती है अधिक्तम होती है जब प्रत्वी सुर्य के निकट तम होती है बिल्कुल सही बी आंसर बिल्कुल सही होगा दीन वर रात होने का कारण है क्या है प्रत्वी का अपने अक्षपर घुर्णन करना बिल्कुल सही किसने सबसे पहले प्रत्वी की परिदी को मापा था तो देखिए यह ध्यान रखिएगा Erito-Sthenisme ने क्या करा था सबसे पहले प्रत्वी की परिदी को मापा था Next question लेते हैं सोर मंडल के चार सबसे विशाल ग्रहों को गटे करम में जमाना है तो सबसे बड़ा कुणसा है देखिए ब्रसपती, उसके बाद शनी, उसके बाद यूरेनस, फिर नेप्चुन तो आंसर कुणसा होगा? भी बिल्कुल सही आंसर होगा निम्न में से किस विग्यानिक ने यह सिद्ध किया कि सुर्य के चारों और प्रत्यक नक्षत्र का मार्ग दिर्ग वरताकार होता है, मतलब अंडाकार होता है तो देखिए ग्रहों की गती का नियम किस ने दिया था? कैपलर ने दिया था जो ग्रिश्मकाल में उच अक्षान्षो मतलब दुरूवी वरत, आर्करटिक और अंटार्टिक शेत्रों में देखी जाती है ये जो घटना है ये कहां-कहां देखी जाती है इन शेत्रों में ये घटना देखी जाती है और इसके दोरान सुर्य जो होता है वो इन अक्षान्षों पर उस समय भी चमकता है जब प्रत्वी के अन्य भागों में मद्धिरात्री होती है ठीके? तो देखिए option क्या होगा? सुर्य का दुरूवी वत पर देर तक चमकना डी आंसर सही होगा अगला देखिए सुपरनोवा क्या है? तो ये सुपरनोवा क्या है? एक 24 तारा है सुर्य के गिर्द परिक्रमा में निम्न में से कोन ग्रह अधिक्तम समय लेता है तो देखिए प्रत्वी ब्रसपती मंगलो श्चुक्र में देखना है तो सबसे पहले आता देखिए इन में से देखिए हैं अपन तो श्चुक्र फिर आती बारी प्रत्वी फिर आता मंगलो फिर ब्रसपती तो सबसे अधिक समय किसको लगेगा? ब्रसपती को लगेगा B आंसर सही होगा शनी ग्र है प्लूटो से ठंडा नेप्चुन से ठंडा नेप्चुन से गर्म C आंसर बिल्कुल सही होगा नेप्चुन से गर्म होता है शनी ग्र आकाश का सबसे चमकदार तारा हैं सबसे चमकदार तारा कुन सा है? सीरियस जो की परत्वी से 9 प्रकाश वर्ष की दूरी पर है अगला कोशन लेते हैं देखिए शुद्ध ग्रह जिन ग्रहों की बीच पाई जाते हैं वे हैं तो मंगल और ब्रसपती के बीच में पाई जाते हैं शुद्ध ग्रह तो आंसर क्या होगा? सी सही होगा तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा ये टेस्ट का सेक्षन कम्प्रीट होता है 50 सम्टिंग कोशन हमने अच्छे से सौल करे हैं और ये सारे कोशन्स मोस्ट इंपोर्टेंट है दोस्तो अगर आपको ये टेस्ट लगाना है तो इस टेस्ट की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है आप वहाँ से ये टेस्ट लगा सकते हैं तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है क्योंकि इस तरीके के वीडियो जब भी मैं अपलोड करूँगा आपको उसका बेनेफिट मिलता रहेगा तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में जय हिन जय भरत